Hello guys, welcome to my channel और मैं हूं आपका एडुकेटर अरविंद। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं UPSI के बारे में। और UPSI के बारे में हम क्या डिस्कस करेंगे, मैं यहाँ पे डिस्कस करने वाला हूँ REASONING के पोर्शन को, ठीक है, REASONING के, क्योंकि मैं कवर करूँगा पूरा का पूरा फुल REASONING, ठीक है। यहाँ पर आपको मैं क्या क्या सिखाने वाला हूँ, यहाँ पे आपको सिखाने वाला हूँ मैं कंसेप्ट प्लस प्रैक्टिस क्वेश्चन, ठीक है, प्रैक्टिस क्वेश्चन। अभी हमें क्या करना है, सबसे पहले हम कंसेप्ट सीखेंगे, उसके बाद हम प्रैक्टिस क्वेश्चन करेंगे, ठीक है। चाहे एक टॉपिक को, चाहे एक टॉपिक को कितना भी टाइम लग जाए, मैं मैक्सिमम प्रैक्टिस पे ध्यान दूंगा, क्योंकि जितनी ज़्यादा आपकी प्रैक्टिस अच्छी होगी उतना ही आपका स्कोर अच्छा जनरेट होगा, ठीक है। देखो यहाँ पे REASONING आपके लिए क्या है, एक स्कोरिंग सब्जेक्ट का काम करेगा, ठीक है, स्कोरिंग सब्जेक्ट। और स्कोरिंग सब्जेक्ट में जैसे कि आप जानते हैं कि आपके पास नंबर ऑफ क्वेश्चन कितने रहने वाले हैं, 40, और ये स्कोरिंग का कितना रहेगा, 100 मार्क्स। सपोज करो अगर आप 100 में से एटलीस्ट, मैं एटलीस्ट बोल रहा हूँ, अगर आप 80 भी कवर करते हो तो भी आपके लिए बहुत ही अच्छा स्कोर रहेगा ये, ठीक है। बट मेरी कोशिश ये रहेगी कि आपके 40 के 40 क्वेश्चन बिल्कुल ठीक करवाने की, क्योंकि यहाँ पे जो एक क्वेश्चन है वो 2.5 नंबर का है, ठीक है, 2.5 नंबर का एक क्वेश्चन रहेगा, इसलिए 100 मार्क्स का पूरा फुल पोर्शन REASONING का रहेगा, ठीक है। दूसरी बात, यहाँ पे जैसे कि हमें UPSI के अंदर सेक्शनल कट ऑफ भी क्वालिफाई करनी है, मतलब सेक्शन के अंदर भी क्वालिफाई करना है, जैसे बैंकिंग के अंदर करते हैं, ठीक है, सेक्शन के अंदर क्वालिफाई भी करना है और उसके बाद फिर ओवरऑल भी बनानी है। तो उसमें आपको क्या करना है कि एक पोर्शन में किसी भी जो भी आपके अच्छे पोर्शन है उसमें आप मैक्सिमम से मैक्सिमम स्कोर करो, उससे क्या होगा, वो आपको ओवरऑल स्कोरिंग कराने में फ़ायदा करेगा, ठीक है। हर सेक्शन में तो आपको एटलीस्ट करना ही है, ठीक है, उसमें हर सेक्शन को तो क्वालिफाई करने करना है, उसके अलावा कुछ पोर्शन आपके स्ट्रांग होंगे, वहाँ से आप मैक्सिमम स्कोरिंग करो, ठीक है। तो मैं कवर करूँगा पूरा का पूरा REASONING का पोर्शन, ठीक है। चलेगा, शुरुआत करते हैं। और शुरुआत करने से पहले आप हमें इंस्टाग्राम पे और फेसबुक पे sharv academy के नाम से फॉलो कर सकते हैं, और यूट्यूब पे आप जहां पर ये वीडियो देख रहे हैं वहां पर आप हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं, ठीक है। और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें, जो भी UPSI की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है। देखो मेरे पास जो कोर्स मैं स्टार्ट करने वाला हूँ उसमें मैं बिल्कुल फुल्ली डेडिकेटेड रहूँगा UPSI के कंटेंट के ऊपर, ठीक है, और कुछ भी हम यहाँ पे मिस नहीं करेंगे, ठीक है। चलेगा, तो फिर अभी यहाँ पे हम REASONING का syllabus डिस्कस कर लेते हैं कि REASONING में syllabus हम कैसे कैसे कवर करने वाले, क्या मेरी strategy होगी, हम कैसे किस फॉर्मेट में इसको कवर करेंगे, ठीक है। देखिएगा, सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे अल्फ़ाबेट टेस्ट। अल्फ़ाबेट टेस्ट में हमारे पास जो क्वेश्चन पूछा जाने वाला है वो होगा एक तो वर्ड फॉर्मेशन से और एक होगा डिक्शनरी ऑर्डर से, ठीक है। ये देखो एक ऑप्शनल की तरह है कि वर्ड फॉर्मेशन और डिक्शनरी ऑर्डर से क्वेश्चन पूछ लिया जाए, लेकिन मान के चलो कि आपका यहाँ से एक क्वेश्चन एटलीस्ट एक क्वेश्चन पूछा जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे ध्यान रखना एक क्वेश्चन का मतलब भी आपके पास 2.5 नंबर है, ठीक है। हम्म, अभी बात करते हैं कोडिंग डिकोडिंग की, ठीक है।
कोडिंग डिकोडिंग के आपके लगभग भाई मेरे हिसाब से लगभग दो क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। अच्छा, मैं जो अपना यहाँ पे एक डिस्कशन कर रहा हूँ, मेरा बिल्कुल मेजर फोकस रहेगा जो 2016 का UPSI जो 2017 में एग्ज़ाम हुआ था उसी के एग्ज़ाम के बिहाफ पर मैं यहाँ पर डिस्कशन करूँगा और उसी के पैटर्न के बिहाफ पर मैं सारा आपको कंटेंट डिलीवर करने वाला हूँ, ठीक है। कोडिंग डिकोडिंग एनालॉजी का भी एक से दो क्वेश्चन आपसे जरूर पूछा जाएगा, ठीक है। क्लासिफिकेशन का भी सेम एक से दो क्वेश्चन पूछा जाएगा और सीरीज के भी, सीरीज के भी लगभग दो से तीन क्वेश्चन टोटल मिला के, टोटल मिला के कैसे, क्योंकि यहाँ पे मैंने नंबर को भी डिस्कस करा है और लेटर को भी डिस्कस करा है, ठीक है। मैं यहाँ पे इंक चेंज कर लेता हूँ जरा, हाँ, तो यहाँ पे नंबर को भी डिस्कशन किया है और लेटर को भी डिस्कशन किया है, तो यहाँ पे लगभग दो से तीन या चार तक भी हो सकता है सीरीज का क्वेश्चन, ठीक है। अच्छा चलेगा, अब बात करते हैं डायरेक्शन और डिस्टेंस की। डायरेक्शन और डिस्टेंस का भी मामूली से दो से तीन क्वेश्चन जरूर पूछा जाएगा, ठीक है। कभी-कभी ये क्वेश्चन तीन भी हो जाएंगे और कभी-कभी ये दो भी रहेंगे, क्योंकि, अ, मोस्टली मैं जितना भी मैंने एनालिसिस किया है 2017 के अंदर जो भी पेपर हुआ था उसके अंदर ऑलमोस्ट दो क्वेश्चन पूछे गए थे हर शिफ्ट के अंदर, ठीक है। अच्छा, अच्छा एक बात तो मैं बता देता हूँ, पहले हम, अ, कंसेप्ट डिस्कस करेंगे, ठीक है, और उसके बाद प्रैक्टिस। ये सब खत्म करने के बाद में हम क्या करेंगे, जो भी 2017 के पेपर थे, ठीक है, फिर हम उनको डिस्कस करेंगे, ठीक है, 2017 के पेपर को, क्योंकि ये पेपर डिस्कस करने से आपके अंदर कॉन्फिडेंस बिल्डअप होगा और फिर हम अपना ध्यान देंगे स्पीड प्लस एक्यूरेसी, ठीक है, हमें स्पीड बढ़ानी है और अपनी एक्यूरेसी ठीक करनी होगी, ठीक है। हम्म, अभी आगे हमारे पास पोर्शन क्या आता है, फिर हम पढ़ने वाले हैं ब्लड रिलेशन, ठीक है। ब्लड रिलेशन भी यहाँ से लगभग दो से तीन क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। ऑर्डर रैंकिंग, ठीक है, ऑर्डर रैंकिंग और सिटिंग अरेंजमेंट को मिला के आपसे लगभग दो से तीन क्वेश्चन तक आ सकते हैं, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे आपको सिटिंग अरेंजमेंट भी इन्वॉल्व कर गया। हो सकता है कि यहाँ पे क्वेश्चन नंबर चार, मतलब कि चार क्वेश्चन तक भी पूछे जा सकते हैं सिटिंग अरेंजमेंट को अगर मैं इन्वॉल्व कर देता हूँ तो, ठीक है। वेन डायग्राम, देखो वेन डायग्राम की अगर मैं बात करता हूँ तो जो 2017 में पूछे गए थे ऑलमोस्ट हर शिफ्ट में दो क्वेश्चन केवल वेन डायग्राम से पूछे गए थे, चलो उसके दो क्वेश्चन अलग होते थे, ठीक है। तो मैं एक्सपेक्टेशन यही कर रहा हूँ कि वेन डायग्राम और श्लोक से भी दो दो क्वेश्चन इस बार भी पूछे जाएंगे, ठीक है। अच्छा, मैथमेटिकल ऑपरेशन, ऑपरेशन तो मैथमेटिकल ऑपरेशन की अगर बात करते हैं तो एक से दो क्वेश्चन, एक से दो क्वेश्चन क्यों भाई, क्योंकि, अ, किसी किसी शिफ्ट में एक ही क्वेश्चन पूछा गया था और किसी किसी शिफ्ट में दो भी क्वेश्चन पूछे गए थे, ठीक है। इसमें हमें क्या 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 पूछा गया था, एक तो हमसे पूछा गया था इंटरचेंज के लिए, ठीक है, जब साइन को या नंबर को इंटरचेंज कर देते हैं, और एक नॉर्मल हमारे, हमारे से पूछी गई थी वैल्यू फाइंड आउट करने की, भाई ये वैल्यू फाइंड आउट कर दो, ठीक है। हम्म, अच्छा, उसके बाद एक छोटा सा टॉपिक है arrangement of word in logical order.
इसका एक क्वेश्चन, इसका एक क्वेश्चन क्या था कि आपको अलग-अलग वर्ड दे दिए जाएंगे और उसको आपको एक, एक सीक्वेंस में, एक लॉजिकल ऑर्डर में उसको फिट करना होगा, ठीक है। तो एक छोटा सा टॉपिक है, इजी है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। उसके बाद सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट जो हमारे पास 2017 वाले पेपर में एकदम रिवील हुआ था वो क्या था, मशीन इनपुट। तो मशीन इनपुट के आपके भाई साहब 2 से 3 क्वेश्चन जरूर आने वाले हैं इस बार भी, अगर 2017 के पैटर्न को मैं फॉलो करता हूं तो, ठीक है। यहाँ तक जैसे ही हम ये टॉपिक यहाँ तक कंप्लीट करेंगे, मशीन इनपुट बिल्कुल इंडिविजुअल टॉपिक रहेगा, कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पे। जैसे ही मशीन इनपुट डिस्कस खत्म कर देंगे हम, उसके बाद आएगा हमारा नंबर डेटा सफिशिएंसी का। डेटा सफिशिएंसी हमारे पास क्या होगा, डेटा सफिशिएंसी वो टॉपिक होगा जब हम ये सारे टॉपिक डिस्कस कर लेंगे उसी के बाद मैं डेटा सफिशिएंसी को डिस्कस करूंगा, क्योंकि इसमें कोई खास कंसेप्ट नहीं होता है, ठीक है। इसमें कोई खास कंसेप्ट नहीं होगा। इसमें क्या होगा कि जितना भी टॉपिक आपने पढ़ा है अभी तक, ठीक है, उसी का कॉम्बिनेशन होगा। मतलब वहां पे हमें ये देखना होगा कि हम डेटा को किस तरीके से यूज कर सकते हैं या कहां-कहां से हम अपना आंसर फाइंड आउट कर सकते हैं। क्लियर चलेगा। तो डेटा सफिशिएंसी की, की हमें क्या करनी है, प्रैक्टिस करनी है। इसका कोई कंसेप्ट तो नहीं है, यहाँ पे केवल हमें नंबर ऑफ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है, ठीक है। उसके बाद आती है बात पजल की। पजल्स में यहाँ पर देखो, पजल्स का जो लेवल रहने वाला है वो यहाँ पे रहेगा इजी, ठीक है। मॉडरेट भी नहीं कहूँगा मैं कि भाई ज़्यादा से ज़्यादा अगर कोई डिफिकल्ट शिफ्ट अगर बन गया तो वो इजी से मॉडरेट की तरफ, तरफ पहुँच सकता है, ठीक है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं होगा। तो पजल हम डिस्कस करेंगे इजी टू मॉडरेट, ठीक है, इजी टू मॉडरेट के लिए। डिफिकल्ट पजल मतलब बैंकिंग वाले लेवल की कुछ नहीं होगा। ये मान के चलो कि बैंकिंग के अंदर जो प्रीलिम्स के अंदर आती है पजल, वो आपको यहाँ देखने के लिए मिलेंगी। और पजल से भी आपके ऑलमोस्ट 3 से 4 क्वेश्चन तक पूछे जा सकते हैं, ठीक है। या तो 3 एक सेट दे दिया उसमें 3 क्वेश्चन पूछ लिया, नंबर ऑफ या नंबर ऑफ क्वेश्चन 4 पूछ लेंगे, ठीक है। यहाँ तक हमारा काम खत्म हो गया है। अब उसके बाद हम क्या पढ़ने वाले हैं, उसके बाद हम सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट, उसके बाद हम पढ़ेंगे स्टेटमेंट और अजम्पशन, ठीक है, स्टेटमेंट और अजम्पशन, ठीक है। उसके बाद हम पढ़ेंगे स्टेटमेंट और आर्ग्यूमेंट, उसके बाद हम पढ़ेंगे स्टेटमेंट और कंक्लूजन, ठीक है। देखो अगर लास्ट जो पेपर 2017 वाला था उसमें अगर मैं बात करता हूं तो स्टेटमेंट और अजम्पशन और स्टेटमेंट एंड आर्ग्यूमेंट से लगभग लगभग दो दो क्वेश्चन पूछे गए थे, ठीक है। स्टेटमेंट और कंक्लूजन से बहुत ही रेयर क्वेश्चन पूछा गया था, लेकिन मैंने इस बार इस टॉपिक को इंक्लूड किया है क्योंकि हो सकता है कि यहाँ से भी एक क्वेश्चन पूछा जाए, ठीक है, क्योंकि अभी 2017 से 2021 की तरफ आ रहे हैं तो चीज़ें कुछ ना कुछ बदलेंगी। अच्छा, सबसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करा था डिसीजन मेकिंग ने, ठीक है। तो डिसीजन मेकिंग से 2 से 3 क्वेश्चन पूछे गए थे, हम इसको भी कवर करेंगे। और सबसे लास्ट में जब पूरा सिलेबस खत्म हो जाएगा तब हम पढ़ेंगे नॉन वर्बल, क्योंकि नॉन वर्बल को आप हल्के में मत ले लेना, ठीक है, क्योंकि नॉन वर्बल के भी आपसे लगभग 4 से 5 क्वेश्चन पूछे गए थे टोटल नॉन वर्बल, जिसमें कि क्या-क्या इंक्लूड था आपके पास, सीरीज, सीरीज इंक्लूड थी, आपके पास एम्बेडेड फिगर इंक्लूड था, ठीक है, एम्बेडेड था, और आपके पास था यहाँ पे हमारे पास एनालॉजी भी पूछा गया था, ठीक है। हमसे क्या पूछा गया था, क्लासिफिकेशन से भी पूछा गया। तो ये लगभग यहाँ पे 4 से 5 ऐसे टॉपिक कवर होंगे जो हम नॉन वर्बल में फुल्ली कवर करेंगे, ठीक है। तो नॉन वर्बल को हल्के में मत लेना, नॉन वर्बल के जो 4 से 5 क्वेश्चन होंगे ये मान के चलो कि ये आपके फ्री के मार्क्स हैं, ठीक है ना। तो बाकी हम टॉपिक में अच्छे से मेहनत करने वाले हैं, बिल्कुल स्टार्टिंग से मैं बात करूंगा, ठीक है। बिल्कुल मैं ये मान के करूंगा कि आपको कुछ नहीं आता है, ठीक है। आपको बिल्कुल जीरो से स्टार्ट करूंगा और जीरो से स्टार्ट करके कंसेप्ट, उसके बाद प्रैक्टिस, प्रैक्टिस का जो क्वेश्चंस का लेवल होगा पहले बिल्कुल इजी रखूंगा, फिर मैं मॉडरेट और फिर हम कुछ डिफिकल्ट की तरफ आएंगे, ठीक है। मेरा जो ज़्यादा से ज़्यादा जोर होगा वो रहेगा प्रैक्टिस के ऊपर, ठीक है, क्योंकि जितना ज़्यादा आप क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे उतना ज़्यादा आपका स्कोर होगा, ठीक है। ये बात आप ध्यान देंगे, ठीक है। आपको साथ में क्या करना होगा, अच्छा मेरे क्लास के अलावा आपको एडिशनल क्या करना है, आप एक काम करें कि आप मॉक जरूर लगाते रहें, ठीक है। जैसे जैसे मैं कोई भी टॉपिक फिनिश करता रहूँगा उस टॉपिक के इंडिविजुअल इंडिविजुअल आप मॉक टेस्ट जरूर दें, ठीक है, कि वहाँ पे आपको पता चला कि आप इस टॉपिक में कितना आप कर पा रहे हैं, कि आपका ये टॉपिक कितना अच्छे से कवर हो चुका है, ठीक है, क्लियर है। तो हम, मैं इस वीडियो में तो आज केवल यही डिस्कस करूंगा syllabus क्या था, हमारी मेरी STRATEGY क्या होगी। अभी जो नेक्स्ट लेक्चर मतलब कि कल से जो मैं स्टार्ट करूंगा वो आपके पास बिल्कुल जो हमारे पास टॉपिक नंबर 1 था, जैसे टॉपिक नंबर 1 हमारे पास क्या है, अल्फ़ाबेट टेस्ट, ठीक है। तो अल्फ़ाबेट टेस्ट यहाँ से आपको कल से आपको एक एक वीडियो मिलनी स्टार्ट हो जाएगी। हो सकता है कि ये हर टॉपिक में मैं कुछ वीडियो पार्ट्स वाइज बनाऊँ, ठीक है। अगर मुझे लगेगा कि भाई वीडियो ज़्यादा लेंदी हो रही है तो मैं वो लेंदी नहीं रखूँगा, मेरी वी-, एक वीडियो मोस्टली 30 मिनट्स के अराउंड रहेगी, इससे ज़्यादा लंबे मैं वीडियो नहीं बनाऊंगा, ठीक है। चाहे मेरे को पार्ट्स में डिवाइड करना पड़े, जिस-, उसमें क्या होगा, अगर आप 30 मिनट्स होगा तो आपके लिए कन्वीनियंट होगा, आप 30 मिनट का एक लेक्चर देखो आराम से, ठीक है। उसके बाद आप फिर से 30 मिनट का एक नया लेक्चर देख सकते हो, क्लियर। तो जैसे यहाँ पे मैंने syllabus डिस्कस किया है उसी ऑर्डर में मैं डिस्कस करने वाला हूँ हर एक एक टॉपिक को, ठीक है। तो इस वीडियो में मैं इतना ही रखता हूँ और मिलते हैं फिर अगली वीडियो में। और अगर आपने अभी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को देखो सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक करो, ठीक है, और शेयर करो दोस्तों में, क्योंकि जितना ज़्यादा आप लोग जहाँ वीडियो पे देखेंगे, वीडियो पे कमेंट्स करेंगे, उतना ज़्यादा मैं इन वीडियो में अपनी जान डाल सकता हूँ, मतलब इंगेजमेंट मैं बहुत ज़्यादा दे सकता हूँ, ठीक है। तो चलिएगा फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।